हमारा मन कृत्रिम अस्तित्व की ईजाद करता है, जिसे वो आत्मा, चेतना, मैं कहता है। कहीं ना कहीं मन जानता है कि उसका अंत होगा और उसका अस्तित्व, उसकी निरंतरता शरीर के जीवन पर निर्भर है। लेकिन शरीर किसी भी तरह से विचारों में नहीं समा पाता, क्योंकि शरीर की कहीं से शुरुआत या कहीं जाकर अंत नहीं है। विचार ने दो बिंदु निर्मित किए हैं कि ये जन्म है और ये मृत्यु है। तो हमारा भ्रम कि हमारे पास मन है, वह डर के कारण है, भय के कारण। और हम नहीं चाहते कि डर का, भय का अंत हो, क्योंकि भय का अंत, डर का अंत ही विचार का भी अंत है। और अगर विचार का अंत होता है तो शरीर की भी मृत्यु हो जाती है। शरीर वही मर जाता है। उसके बाद क्या बचता है वह शरीर नहीं जानता। आपके लिए मैं जिंदा हूं, मैं बात कर रहा हूं, क्योंकि मैं आपके सवालों का जवाब दे रहा हूं। पर वास्तव में मेरे भीतर यह कोई भी नहीं है जो बात कर रहा है। यह केवल बातें चल रही है। ये एक टेप रिकॉर्डर जैसा है जिसे आप चला रहे हैं, और जो भी इस टेप रिकॉर्डर से निकल आता है वो वही है जो आप सुनना चाहते हैं। वैज्ञानिकों को कहना पड़ेगा कि जिस पार्टिकल की वो बात कर रहे हैं, जिस अणु की खोज में हैं, वो नहीं समझ पा रहे कि उस अणु का अस्तित्व ही नहीं है। वे इसका स्वीकार ही नहीं करना चाहते। जब वे निष्कर्ष पर आ जाएंगे कि कोई अणु या कोई बिग बैंग या जो भी उसे वे कहते हैं, उसका कोई अस्तित्व नहीं, वे व्यर्थ ही इसके पीछे दिमाग घिस रहे हैं और वो आगे भी इसका पीछा नहीं छोड़ने वाले।
वे केवल नोबल पुरस्कार के लिए जवाब ढूंढते रहेंगे, बस और कुछ नहीं। मैं कहता हूँ कि शरीर का, दिमाग का, प्रकृति का, सृष्टि का अस्तित्व है, पर उसकी कोई शुरुआत या अंत नहीं है। इसी पर मेरा जोर है। शरीर का जन्म नहीं हुआ है और ना ही उसका कोई अंत है। विचार, विचार ने ही शरीर की निर्मित की है और दो बिंदु बना दिए हैं, जन्म और मृत्यु, शुरुआत और अंत, कि यह इस जगह जन्मा और वहां जाकर इसका अंत होगा। विचार ने समय तत्व का निर्माण किया है, हमें इसकी शुरुआत नहीं पता। तो यह विधाता की, निर्माणकर्ता की पूरी धारणा बेकार, व्यर्थ है। हम तार्किक सोच के क्षेत्र में अटके हैं और ये बयान कि वह न शुरुआत है न ही अंत, हमारी पूरी तार्किक सोच की नींव को ही गिरा देती है। हम इसका स्वीकार करने को ही तैयार नहीं। शरीर, हम सोचते हैं कि शरीर एक अलग है, अलग से है, इस ब्रह्मांड की इकाई से अलग। यह विचार ही है जिसने अलग शरीर का निर्माण किया है और वो कहता है कि इसकी शुरुआत और अंत है। उसने, विचार ने स्थान का, जगह का निर्माण किया। विचार समय और जगह का, स्थान का आविष्कार करता है, निर्माण करता है। इसलिए समय और स्थान के बाहर जो भी है उसकी होने की संभावना को वो पचा नहीं पाता। विचार ही स्थान निर्मित करता है, उसका अनुभव करता है, पर वास्तव में वह कोई स्थान नहीं, कोई जगह नहीं। बिना शुरुआत और अंत के विचार चल ही नहीं सकता। यही विचार की समस्या है। उसकी क्रिया उसके स्थायित्व पर निर्भर है, उसके बने रहने पर, उसकी निरंतरता पर। पर शरीर के बारे में बात करना या शरीर को अनुभव करना विचार के लिए संभव ही नहीं।
क्योंकि शरीर एक जीवंत चीज है, जबकि विचार मृत है, मरा हुआ है। हम एक जेल में बंद है विचारों के, जो भ्रम बनाता है कि हम अलग है, एक व्यक्ति है, निसर्ग से अलग है, ऐसा भ्रम। और यह जेल विचार द्वारा ही बनाई गई है और इससे बाहर आने की, छूटने की कोशिश कर रहा है। भारत के किसी एक ग्रंथ में दिया गया है कि एक कुत्ता सूखी हड्डी को उठाता है, जिस हड्डी में जरा भी मांस नहीं, जो पूरी तरह सूखी है, फिर भी कुत्ता हड्डी को चबाए जाता है। चबाने के कारण हड्डी उसके मुंह में चोट करती है, चुभती है और कुत्ते का मुंह भीतर से जख्मी कर देती है, जिससे खून निकलने लगता है। और कुत्ता सोचता है, कल्पना करता है कि वो खून जो मुंह में बह रहा है वह हड्डी से निकल रहा है। तो इसी तरह का कोई फंदा है जिसमें विचारों का पूरा ढांचा फंसा है। अब सिद्धि पाना, एनलाइटेंड होना किसी तरह का बनना है या होना है, बल्कि मैं और एक कदम आगे की बात कहता हूं कि मानवीय मन कामुक गतिविधियों में रुचि रखता है और ये जीव, ये मानवीय शरीर केवल उत्तेजना पर प्रतिक्रिया करता है। वह मजे में बिल्कुल भी रुचि नहीं रखता। जिस पल, जिस क्षण आप मजा या खुशी पाने के उद्देश्य से विचार का इस्तेमाल करते हो तो वो शरीर के लिए दुख बन जाता है, पीड़ा बन जाता है। लेकिन हम दुख चाहते हैं, हम दर्द का आनंद लेते हैं और दर्द को ही मजा कहते हैं, समझते हैं। वास्तव में इंसानी शरीर किसी भी तरह के मजे में, खुशी में, आनंद में रुचि नहीं रखता। वह केवल नसों की, तंत्रिकाओं की संवेदनशीलता को बनाए रखना चाहता है।
तो जिस भी क्षण आप कहते हो कि खास उत्तेजना खुशी देने वाली उत्तेजना है, तो लंबे समय तक वह बनी ही रहे, मिलती रहे, इसकी मांग भी वह होती है। तो मज़ा लंबे समय तक चाहने की मांग, जिसे हम मज़ा कहते हैं, उसे सज़ा में बदल देती है, दुख में बदल देती है। वह शरीर के लिए पीड़ादायी होता है। शरीर उसे फेंक देना चाहता है, उससे दूर ही रहना चाहता है। हमने मज़े को भी कम मज़ा, ज़्यादा मज़ा इस मात्रा में विभाजित किया है, क्योंकि विचार किसी भी चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा पाना चाहता है तो किसी को कम से कम। मैं मज़े के खिलाफ नहीं हूँ, पर जब आप मज़ा पाने के लिए विचार यंत्र का इस्तेमाल करते हैं तो फिर हमने वहाँ समस्या खड़ी कर दी। तो ये जो लगातार खुश रहने की, परमानंद में होने की मांग है, इस मांग को हम किसी भी चीज के द्वारा कभी पूरा नहीं कर सकते। यहाँ तक कि सेक्स, संभोग भी शरीर के लिए पीड़ादायी है। उसका उपयोग केवल पैदा करने के लिए है। यह जीव केवल जिंदा रहने और पैदा करने में रुचि रखता है। एक बार जो विचार संभोग को खुशी पाने का साधन बनाता है, मजे मारने के लिए संभोग का इस्तेमाल करता है, तो हमने समस्या बना दी। वही विचार कहता है कि मजे को लंबे समय तक बनाए रखे, जो कि शरीर के लिए दर्दनाक है। सिद्धि पाना या संभोग, इसमें कोई भी संबंध नहीं। आजकल बाजार में ये खूब चलता है, संभोग से सिद्धि पाना इत्यादि। चाहे आप संभोग में लिप्त हो जाओ या उससे परहेज करो, उसका एनलाइटनमेंट से, सिद्धि से कोई भी लेना देना नहीं। किसी संस्कृति में सिद्धि पाने के लिए या किसी आध्यात्मिक लक्ष्य को हासिल करने के लिए संभोग से, सेक्स से दूर रहने को कहा जाता है। दुर्भाग्य से बाजारों में जो guru है, उन्होंने एक चीज की ईजाद की है जिसे वो तांत्रिक अनुभव कहते हैं, लेकिन ये दोनों ही एक ही है, एक ही बात है।
इनका सिद्धि से, एनलाइटनमेंट से कोई भी संबंध नहीं, कोई भी वास्ता नहीं। एक बार जो हम सिद्धि के, एनलाइटनमेंट के प्रश्न से या उसकी मांग से आज़ाद हो जाते हैं, तब फिर हम इसकी तरफ अलग तरीके से देख सकते हैं, एक अलग रास्ते से, और सवाल पूछ सकते हैं कि क्या सच में कोई एनलाइटनमेंट, कोई सिद्धि पाना होता है? हमने स्वीकार लिया है, हमने मान लिया है कि सिद्धि मिलती है, एनलाइटनमेंट होता है, पर हम कभी इस पर सवाल खड़ा नहीं करते, क्योंकि एक बार अगर आप इस पर सवाल खड़ा करते हो एनलाइटनमेंट पर, तो हम सीधा-सीधा उन गुरुओं पर सवाल खड़ा कर रहे हैं जिन गुरुओं में हमारा भयंकर भरोसा है, जिस कारण भावना जगह बनाती है और हम उन गुरुओं के वचनों को वेद वाक्य सिद्धांत के तौर पर स्वीकार कर लेते हैं। मेरा सवाल है कि जिसे हम चेतना कहते हैं, क्या सच में वैसा कुछ है? आप खुद के बारे में चेतन होते हो, बाहरी दुनिया के बारे में चेतन होते हो, सजग होते हो। वह केवल आपके पास जो ज्ञान है, जो ज्ञान बचपन से आज तक आपने जमा किया है, उस ज्ञान के जरिए ही, उसका इस्तेमाल करके ही आप सजग होते हो, चेतन होते हो, जागरूक होते हो। जो ज्ञान हमें तथाकथित संतों, गुरुओं, महात्माओं द्वारा दिया गया है, तो क्या आपके लिए किसी भी चीज के बारे में चेतन बिना ज्ञान के होना संभव है? हम मान लेते हैं और पूरा जीवन खोज में लगा देते हैं, भगवान का अनुभव पाने के लिए, सिद्धि इत्यादि पाने के लिए। दुर्भाग्य से विचार ने खुद को दो हिस्सों में बांट लिया है, जहां द्वंद्व है। संस्कृति आध्यात्मिक शिक्षा कहती है, आप में जलन, हिंसा नहीं होनी चाहिए, महत्वाकांक्षा नहीं होनी चाहिए, लालच इत्यादि नहीं होनी चाहिए। पर इस समाज में जीने के लिए महत्वाकांक्षा बहुत जरूरी है। तो इसी कारण वह विक्षिप्त स्थिति बन गई है। हम खुशी चाहते भी हैं और साथ-साथ जानते भी हैं कि खुशी हमें दुख पीड़ा दे रही है।
तो सदा होने की मांग मूल रूप से विचार की मांग है। वह निरंतर सदा होने में, रहने में रुचि रखता है। शरीर की निरंतरता नहीं, पर विचार की। शरीर को किसी तरह से पता है कि वह सदा है, उसका कोई अंत नहीं है। उस भावना में नहीं जैसे हम जानते हैं, पर वो ज्ञान उसमें वहाँ मौजूद है जिसे पता है कि वह सदा ही है। तो खत्म होने के विचार में, अंत होने के विचार में वह रुचि नहीं रखता, क्योंकि वह कहीं ना कहीं खुद की निरंतरता से परिचित है। जो वो जो मज़े में शामिल है, वही सवाल खड़ा कर रहा है कि इस जीव को, मानव शरीर को क्या होगा जब वो मर जाएगा। शरीर के लिए, इस जीव प्राण के लिए मृत्यु जैसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि इसके पास इस तथ्य को जानना संभव ही नहीं कि वह अभी इस समय जीवंत है, जिंदा है। आत्मा, मैं, चेतना विचार द्वारा निर्मित है और विचार ही चेतना का अनुभव करने के लिए जिम्मेदार है।